सो कल elvish Yadav dhruv rathee के ऊपर काफी अच्छा एक्सपोज वीडियो तो बना दिए हैं, बट एक ऐसा mistake कर दिए हैं जिसकी वजह से उनको कल से ही लोग बहुत ही ज्यादा ट्रोल कर रहे हैं। यस, बेसिकली जैसे उनका वीडियो आउट हुआ उसका टाइटल था exposing Dhruv Rathee and his anti India propaganda, जिसमें सब कुछ सही था बट प्रोपेगेंडा का स्पेलिंग आप यहाँ पे देख सकते हो गलत था। मतलब जहाँ पे प्रोपो लगा हुआ है उसमें ओ के जगह पे ए यहाँ पे होता है। तो ऐसे तो देखा जाए तो ये कोई बड़ा mistake नहीं है, बट कई लोगों को यही पॉइंट मिल गया है elvish Yadav को ट्रोल करने के लिए। यस, जैसे कि आपको कुछ ट्वीट दिखा देते हैं। इस ट्वीट में आप देख सकते हो कि उसी प्रोपेगेंडा को हाईलाइट करते हुए एक जन ने लिखा ऊपर की जिस गंदा को प्रोपेगेंडा की स्पेलिंग नहीं आती उसने dhruv rathee के प्रोपेगेंडा पे वीडियो बनाई है। Irony jumped from second floor. अब इसके बाद देखने को मिला है कि बहुत ज्यादा ट्रोल होने के बाद शायद elvish Yadav को पता चल गया। उसके बाद वो क्या हुआ कि चेंज कर दिया इस स्पेलिंग को, बट elvish Yadav सिर्फ टाइटल के प्रोपेगेंडा वाले स्पेलिंग को चेंज किए, लेकिन डिस्क्रिप्शन में जो था उसको चेंज नहीं कर पाए। तो उसके बाद क्या हुआ कि अब इस चीज को यानी कि डिस्क्रिप्शन में जो प्रोपेगेंडा था उसको टारगेट करते हुए फिर से कुछ और ट्वीट्स आने लगे हैं, जैसे कि इस ट्वीट को आप रीड कर सकते हो। भाई elvish Yadav डिस्क्रिप्शन में अभी भी प्रोपेगेंडा की स्पेलिंग गलत लिखी है। पहले तीन बार में वीडियो अपलोड हुई और अब तीन बार में भी स्पेलिंग ठीक नहीं कर पाया। इसके अलावा जो elvish Yadav इस वीडियो को अपने ट्विटर वाले हैंडल पे शेयर किए थे वहां पे भी जो टाइटल था वो चेंज नहीं हुआ था, यानी कि उसमें भी प्रोपेगेंडा गलत लिखा हुआ था। सो कुछ लोग उसका भी स्क्रीनशॉट शेयर करते हुए लिख रहे हैं कि भाई तीन घंटे हो गए अब ट्विटर पे एडिट भी नहीं कर सकता। एंड ओवरऑल इस तरीके से कुछ लोग हैं जो कि elvish Yadav को इसी पॉइंट को टारगेट करते हुए ट्रोल कर रहे हैं। बाकी इनके इस वीडियो पे लोगों के रिएक्शंस क्या है, यूट्यूबर्स के रिएक्शन क्या है, ये नेक्स्ट वीडियो में डालने वाला हूँ, तो बस सब्सक्राइब कर दो।